अब हम मौजूद है हरियाणा के सबसे हॉट सीट्स कहे जाने वाले गुड़गांव विधानसभा क्षेत्र में, जहां हम सीधी बातचीत करेंगे यहाँ के कांग्रेस प्रत्याशी सुखबीर कटारिया जी से। सबसे पहले सर बहुत बहुत बधाई आपको टिकट के लिए। आ, सबसे पहला सवाल कि आपके ऐसे कौन से चुनावी अहम मुद्दे होंगे जिन्हें लेकर आप जनता के बीच चुनावी मैदान में उतरेंगे?
नहीं, सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि जो हमारा गुड़गांव कॉन्स्टिट्यूंसी है वो साफ सफाई में और सीवर का मास्टर सीवर लाइन और canal base canal base pipe अपने वाटर पाइपलाइन और मेट्रो को ओल्ड गुड़गांव के अंदर रैपिड मेट्रो को भी एक्सटेंशन के लिए और जिस तरह से अपना ये लोभ लुभाने वायदे किए थे इन्होंने कि एक सौ चौवन कि हम गुड़गांव शहर को स्मार्ट सिटी बनाएंगे, रोजगार देंगे, अपने शिक्षा देंगे और अपने मेडिकल हब बनाएंगे। आज देखो कि इन्होंने सारे के सारे वादे जुमले के रूप में इन्होंने उड़ा दिए।
तो सर जो बीजेपी पाँच साल से यहाँ पे विकास का बोल रही है कि हमने विकास किया है, तो आ, क्या आपके आपके जरिए से क्या उन्होंने कुछ विकास किया है इन पाँच सालों में?
आपने देखा होगा विकास का जो ढिंढोरा पीट रहे हैं वो पीछे जब हर साल जब बारिश होती है तो जो इनका विकास है, जैसे थोड़ा सा पानी पड़ते ही जो लिपस्टिक पाउडर जो इन्होंने मेकअप करते हैं ना, वो सारा धुल जाता है। आपने देखा हो हिरंडो चौक है, वो क्रैक आ गए, इफ्को चौक के अंदर क्रैक आ गए, सारे अंडरपासेस में पानी भर गया। तो आप देखो पीछे डेढ़ दो साल पहले बीस बीस बाईस बाईस घंटे का जाम हो गया। और जो हमारे गुड़गांव का 2009 और 2014 के टाइम पे एक हैपनिंग सिटी, एक मिलेनियम सिटी, एक सपनों का शहर जो हुड्डा साहब के टाइम में कहा जाता, आज लोग बाग डरते हैं आने हुए। डरते क्यों हैं? क्योंकि यहाँ ना बहन बेटी सुरक्षित है, ना व्यापारी सुरक्षित है, ना कर्मचारी सुरक्षित है। एक भय भाव का माहौल हो गया। नहीं तो हमारे गुरुग्राम गुरुओं की धरती है, यहाँ पीर फकीरों की यहाँ धरती है, परंतु आज देखो क्राइम रेट देखो आप, कोई भी सुरक्षित नहीं है, ना बहन बेटी सुरक्षित है। इनके जो नारे हैं अपनी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, हवा में उड़ गए सारे। स्वच्छता का जो इनका नारा था सफाई का, वो भी हवा में उड़ा दिया। सिर्फ और सिर्फ ये घोषणा रहेगी और बदला बदली की सरकार बन के रहेगी।
तो सर जो बीजेपी पिचहत्तर पिचहत्तर पार, इस बार पिचहत्तर पार का नारा लेकर चल रही है, आपको क्या लगता है इस बार किसकी सरकार?
बिल्कुल आपने सही बात पूछी कि पिचहत्तर पार, हाँ सोच रहे हैं पिचहत्तर पार, लेकिन आपने देखा प्याज पिचहत्तर पार कर ली इन्होंने, डीजल पेट्रोल पिचहत्तर पार कर दिया। और अब डर ये लगता है कहीं ये जो सौ पार ना कर दें। और जो सौ पार करेंगे तो निश्चित रूप से आप देखो इस सरकार का जो घोषणा है, इस बार लोगों ने मन बना लिया है कि इस बार बीजेपी सरकार को गुड़गांव से बाहर और पूरे हरियाणा से बाहर, और जब कांग्रेस सरकार टू थर्ड मेजोरिटी जीतेगी और निश्चित रूप से आदरणीय हुड्डा साहब इस प्रदेश की कमान संभालेंगे। और जो उन्होंने खासकर हमारे गुड़गांव को एक हब बनाया था, ऑटोमोबाइल हब बनाया था, मेडिकल हब बनाया था, और यहाँ लोग बाग उत्तरांचल से, पूर्वांचल से, यूपी, बिहार, पूरे इंडिया से, बल्कि बहुत से देशों से इसलिए आते हैं क्योंकि हमारा सपनों का शहर होता था गुड़गांव। आज वही शहर एक डर लगता है, आज क्राइम में नंबर एक बन गया है। आज देखो पीछे डाटा आया था, पाँच हजार सात सौ पिचहत्तर के आसपास यहाँ मर्डर हुए और चार हजार नौ सौ पचपन के आसपास यहाँ रेप हुए। तो जब उनका डिटेल देखा गया तो गुड़गांव अव्वल नंबर में। तो मैं तो कहता हूँ कि यहाँ ना बहन, ना भाई, ना परिवार, ना कोई कोई भी आज सुखी नहीं है।
सर, जो आप हैं, कोई सुरक्षित बड़े कानून आपके सबसे पहले क्या होंगे?
देखो, हम चाहते हैं कि एक तो साफ सुथरा शहर हमारा हो, यहाँ पॉल्यूशन फ्री हो, और जो ये कंपनियाँ और कंपनियों के अंदर बेरोजगारी कर रही हैं, निकाले जा रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि कंपनियों पे बैठ के उनसे बात किया जाए जाकि ताकि रोजगार मिले। पीछे खट्टर जी ने दो साल पहले एक समिट ऑर्गेनाइज किया था, उन्होंने कहा था कि बाहर देशों से मैं इतने कंपनी आएंगी, लेकिन वही ढाक के तीन पात। आज लोग बाग आने की दूरी, आज यहाँ से निकल के भाग रहे हैं लोग बाग, आज अपने काम धंधे बंद करके जा रहे हैं। जब बेरोजगारी होगी तो मेरे ख्याल में आप जानते हो कि कभी भी प्रदेश तरक्की बने। जब हुड्डा साहब ने अपनी कमान इनको सौंपी थी, तब हमारे ऊपर सत्तर लाख करोड़ का कर्जा था, आज 170 लाख करोड़ का कर्जा बढ़ा दिया इन्होंने। मेरे ख्याल में जब कोई भी आदमी या बच्चा पैदा होता है तो उसके ऊपर पैदा होते ऑलमोस्ट पैंसठ हजार आठ सौ चौहत्तर रुपये के आसपास उनका बच्चे के ऊपर एक लोन होता है। तो आप देखो किस तरह से हम तरक्की कर पाएंगे। जिस तरह से पहले कहते थे भाई जितना पैसा हमारा रेवेन्यू हमारे को गुड़गांव फरीदाबाद से मिलता है तो हुड्डा साहब अपने रोहतक सोनीपत पे लगाते हैं। आज मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, मैं कहता हूँ बीजेपी गवर्नमेंट श्वेत पत्र जारी करे कि जो हमारे को रेवेन्यू यहाँ से मिल रहा है तो अब पैसा कहाँ जा रहा है, वो अम्बाड़ा में जा रहा है, करनाल में जा रहा है, पानीपत में जा रहा है या दूसरे प्रदेश में, तो कम से कम ये और खट्टर साहब जरूर बताएं।
तो ये था इनका चुनावी मुद्दा जिन्हें लेकर ये जनता के मैदान, जनता के बीच चुनावी मैदान में उतरेंगे। सफाई और बेरोजगारी इनका अहम मुद्दा है। कैमरामैन सुनील के साथ नीति गुप्ता, ए वन न्यूज, गुड़गांव।